13.1 एक्सरसाइज का पहला question, a survey was conducted by a group of students. एक ग्रुप ऑफ स्टूडेंट ने एक सर्वे कंडक्ट किया as a part of their environment awareness programme. ठीक है, इन्वायरमेंट अवेयरनेस प्रोग्राम का एक हिस्सा थे वो लोग और उन लोगों ने एक सर्वे किया in which they collect collected the following data regarding the number of plant in 20 houses in a locality, जिसमें कि उन लोगों ने डाटा कलेक्ट किया। बट वो कौन सा डाटा था? तो वो डाटा था कि अपने लोकेलिटी में 20 घरों में, 20 घरों में वो गए और देखा नंबर ऑफ प्लांट्स कितने वहां पर थे। Find the mean number of plant per house. तो कह रहा है कि पर house mean number of plant निकालना है। तो यहां पर सबसे पहली चीज ये है कि नंबर ऑफ प्लांट और नंबर ऑफ हाउस दिया हुआ है, तो हम लोग यहां पर क्या करेंगे, पहला क्वेश्चन में क्लास मार्क लिखेंगे पहले हम, sorry class interval, class interval, ठीक है। इसके बाद अगला क्या होगा, क्लास इंटरवल का अगला क्या होगा, फ्रीक्वेंसी। तो इसके बाद लिखेंगे हम फ्रीक्वेंसी। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद होगा क्लास मार्क। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद होगा F I X I. F I कौन होगा इसमें से, फ्रीक्वेंसी या क्लास मार्क? एफ आई कौन सा होगा, एफ आई हमारा ये हो जाएगा, ठीक है, और ये हो जाएगा एक्स आई। अब यहां पर हमें क्या करना है, क्लास इंटरवल जो जो है बुक में वो लिख देना है। क्या है, 0 से 2, 2 से लेकर 4, 4 टू 6, 6 टू 8, 8 टू 10 और 10 टू 12, ठीक है, और 12 टू 14, ठीक है ना। और इसके सामने इसकी फ्रीक्वेंसी है 1 2 1 5 6 2 3, 6 2 3। अब क्लास मार्क कैसे निकालते हैं, क्लास मार्क कैसे निकालते हैं, वर्ग चिन्ह कहते हैं इसको हिंदी में। क्लास मार्क कैसे निकालते हैं, upper limit, upper limit plus lower limit by 2। तो अपर लिमिट कौन है, 2, लोअर लिमिट कौन है, 0। तो 2 में 0 जोड़ेंगे तो 2 आ जाएगा और 2 बट्टा 2 करेंगे तो 1, तो यहां पर 1 लिखेंगे। 4 और 2 जोड़ेंगे कितना होगा, 6, 6 बट्टा 2 करेंगे कितना होगा, 3। उसी तरीके से 6 4 10, 10 बट्टा 2 कितना हो जाएगा, 5, 8 6 14, 14 बट्टा 2 7, 10 8 18, 18 बट्टा 2 9, 12 10 22, ग्यारह और चौदह बारह छब्बीस यानी कि तेरह। अब हमें क्या करना है, एफ आई एक्स आई निकालना है, मतलब कि अब इंटू कर देना है इसको, प्लस नहीं, one into one one, two into three six, one into five five, five into seven thirty five, six into nine fifty four, two into eleven twenty two और थ्री इंटू थर्टीन थर्टी नाइन। अब इसके बाद हम लोग को निकालना है सिग्मा एफ आई एक्स आई। तो sigma F I X I कितना हो जाएगा, देखो सिग्मा एफ आई एक्स आई बराबर, इसको जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, छह एक सात पांच बारह पांच सत्रह चार इक्कीस इक्कीस दो तेईस नौ बत्तीस के दो, हासिल तीन आ गया, तीन तीन छह पांच ग्यारह दो तेरह तीन सोलह, यानी कि एक सौ बासठ आ गया। इसी तरीके से हम लोग सिग्मा एफ आई निकालेंगे, सिग्मा एफ आई निकालेंगे, वो कितना हो जाएगा, तीन दो पांच छह ग्यारह पांच सोलह एक सत्रह दो उन्नीस एक बीस। ठीक है, ये आपको जोड़ सही करना है। और इसकी एक निशानदेही ये है कि टोटल बीस घरों में उसने सर्वे किया है, तो यहाँ पर बीस आना ही आना है। अब इसके बाद एक्स बार निकालने का फॉर्मूला क्या था, सिग्मा, ये तुम्हारा एक टेबल बन गया ना, ये ये अलग बनाना है, इसको नीचे में बनाना है, चूंकि जगह नहीं है इसलिए हम साइड में कर रहे हैं। तो क्या हो जाएगा, sigma F I X I by sigma F I. तो यहां पर sigma F I X I कितना आ रहा है, एक सौ बासठ, तो एक सौ बासठ लिख दिया। और सिग्मा एफ आई कितना आ रहा है, बीस। तो इसको जब हम डिवाइड करेंगे एट टू जा सिक्सटीन एट्टी वन और टेन, यानी कि एट पॉइंट वन आ गया, एट पॉइंट वन, यही आपका क्या हो गया, मीन हो गया, यानी कि एक्स बार आ गया। ठीक है ना, चलिए समझ में आ गया। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि consider the following distribution of daily wages of fifty workers of a factory, यानी कि पचास मजदूर एक कंपनी में एक फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है दिहाड़ी का, डेली वेजेस का, मजदूरी जो उनको रोज मिल रही है उसका, उसके बारे में बताया गया है। तो देखो यहां पर डेली वेजेस लिखा गया है पांच सौ से पांच सौ बीस, यानी कि ये आपका क्लास इंटरवल कितना हो गया, पांच सौ से पांच सौ बीस, बीस। तो ये जो डेली वेजेस दिया गया है ये क्या हो गया हमारा क्लास इंटरवल हो गया, क्योंकि ग्रुप में दिया गया ना, तो इसको हम लिख लेते हैं पांच सौ से पांच सौ बीस, उसके बाद पांच सौ बीस से पांच सौ बीस से पांच सौ चालीस, उसके बाद पांच सौ चालीस से पांच सौ साठ, इसके बाद क्या है पांच सौ साठ से अस्सी, इसके बाद क्या है पांच सौ अस्सी से छह सौ। अब यहां पे देखो, चूंकि मैंने आपको कल समझाया था, पिछली वीडियोस में मैंने भी आप लोगों को बताया था कि कभी भी जब हम लोग के पास डाटा ज्यादा बड़ा डाटा आ जाए तो उसको अगर हम Direct Method से करेंगे तो क्या होगा, ये टीडीएस हो जाएगा, जटिल काम होगा, कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन होगी। अभी पहले क्वेश्चन में आपसे एक चीज और पूछा गया था, which method did you use for finding the mean and why, आपने किस मेथड का इस्तेमाल किया और क्यों इस्तेमाल किया। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा कि हमने Direct Method का इस्तेमाल किया, क्योंकि यहां पर डाटा जो था वो हमारे पास क्या था, स्मॉल था।
बात समझ में आ गई? तो अब यहाँ पर हम लोग चलते हैं कौन से मेथड की ओर। यहाँ पे हम लोग Direct Method से बना सकते हैं, लेकिन चूंकि डाटा बड़ा है इसलिए हम लोग यहाँ पे कौन सा यूज करेंगे, Assumed Mean. तो उसके लिए हम लोग को टेबल में एक चेंजिंग करनी पड़ेगी, एक कॉलम और बढ़ाना पड़ेगा। कौन सा कॉलम बढ़ाना पड़ेगा? वो है हमारा, यहाँ पे बढ़ाएंगे हम लोग, क्या रखेंगे यहाँ पर, ये हमारा ये कॉलम तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है ना, लेकिन कौन सा कॉलम बढ़ेगा यहाँ पर, क्लास मार्क के बाद डी आई बढ़ेगा, बढ़ेगा। यहाँ पे लिखेंगे डी आई, और डी आई बराबर क्या होता है, एक्स आई माइनस ए, यानी कि एक्स में से हम ए को घटाते हैं। What is a here, A क्या है यहाँ पर, तो ए है Assumed Mean, ठीक है। अब Assumed Mean भी पता करेंगे, बट पहले हम लोग डाटा लिख लेते हैं। बारह, चौदह, आठ, छह और दस, ये हमारे पास डाटा दे दिया गया है, ठीक है।
क्या क्या डाटा?
और आपसे अब इसका पहले क्लास मार्क निकालते हैं। तो क्लास मार्क निकालने के लिए क्या करेंगे, दोनों को जोड़ के आधा करेंगे, तो 500 में 520 जोड़ेंगे कितना आएगा, 1020, और 1020 को जब हम 2 से डिवाइड करेंगे कितना होगा, 510, यानी कि यहां पर हाँ 2 से डिवाइड करेंगे, जबकि मैंने पहले ही बता दिया है कि अपर लिमिट में लोअर लिमिट को जोड़ते हैं और डिवाइड बाई 2 करते हैं, ठीक है, यानी कि जो उसके बीच की वैल्यू होती है वो लिखते हैं। तो 500 और 520 के बीच में कौन आ गया, 510, 520 और 540 के बीच में कौन आ गया, 530, यहाँ पे कौन आ जाएगा 550, यहाँ पे कौन हो जाएगा 570, यहाँ पे कौन हो जाएगा 590, ठीक है ना। ये आपको निकाला कैसे हमने, तरीका वही है, upper limit plus lower limit divide by 2। अब यहां पर आपको चुनना है Assumed Mean. Assumed Mean ऐसा चुनना है आपको कि जो एकदम बीच में आए, यानी कि इनका जो लोअर से लेकर जो अपर लिमिट इसमें जो हो गया, यानी कि जो पहली वैल्यू थी और जो मैक्सिमम वैल्यू आ रही है उसमें बीच में आए। तो हम इसका एक तरीका आप लोग को बताए थे कि आप इसको जोड़ के आधा कर दीजिए। आप अंदाजे भी ले सकते हैं कि हम यहाँ पर 550 लेते हैं जो लगभग लगभग बीच में आ रहा है। तो यहाँ पर ए कौन सा हो गया वैल्यू 550। अब करना क्या है इस कॉलम में, तो इस कॉलम में हमें लिखना है एक्स में से ए को घटा के, तो एक्स कौन है यहाँ पर 510, ए किसको हमने चुना है 550 को, तो 510 में से पचास, 550 घटाएंगे कितना आएगा, माइनस चालीस आएगा। 530 में से 550 घटाएंगे कितना आएगा, माइनस ट्वेंटी आ जाएगा। 550 में से 550 घटाएंगे कितना आएगा, जीरो आएगा। 570 में से 550 घटाएंगे कितना आएगा, 20 आएगा। और 590 में से 550 घटा देंगे कितना आएगा, 40 आ जाएगा।
अब इसके बाद आपको एक कॉलम और बनाना है और उसमें क्या लिखना है, एफ आई डी आई, शाबाश, क्योंकि यहाँ पर हम लोग एफ आई एक्स आई नहीं लिखेंगे, क्योंकि अब हमें डी आई निकल, निकल गया है ना, तो डी आई से अब एफ आई को गुना करेंगे। जब भी Assumed Mean Method होगा उसमें ये चीज याद रखना कि एफ आई डी आई निकालना है। और जब तुम ये चीज याद रखोगे कि एफ आई डी आई निकालना है Assumed Mean में, तो आपको ये भी याद हो जाएगा कि डी आई निकालना है तो कैसे निकालना है, एक्स में से ए को घटाना है, इसका मतलब पहले हमें Assumed Mean हमें निकालना होगा। खैर अब आगे चलते हैं। पा-, यहाँ पे एफ आई डी आई का मतलब क्या हो गया कि एफ आई को डी आई से मल्टीप्लाई कर रहा है, तो बारह चौका अड़तालीस होता है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस चार सौ अस्सी, चौदह दूनी अट्ठाईस होता है, माइनस दो सौ अस्सी हो जाएगा। आठ को जीरो से गुना करेंगे जीरो, छह को बीस से गुना करेंगे एक सौ बीस, और दस को चालीस से गुना करेंगे कितना होगा चार सौ आ जाएगा। अब क्या करना है, यहाँ पर सबको जोड़ना है, तो जोड़ेंगे कैसे, तो देखिए माइनस चार सौ अस्सी है और माइनस दो सौ अस्सी है, इसको एक साथ जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा जीरो आठ आठ सोलह चार दो छह एक सात, सात सौ साठ आ गया माइनस में, और इन सबको जोड़ेंगे इन तीनों को, तो यहाँ पाँच सौ बीस आ रहा है, तो माइनस सात सौ साठ में पाँच सौ बीस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो, छह में से दो गया चार, दो, माइनस दो सौ चालीस आ रहा है, तो यहाँ लिखेंगे हम लोग माइनस टू हंड्रेड फोर्टी। ये क्या निकल के आ गया sigma F I D I. अब ये जब निकल गया आपका, तो अब आपको निकालना है, अच्छा यहाँ पे भी इसको सिग्मा एफ आई निकालना है, तो सिग्मा एफ आई कितना आ जाएगा फिफ्टी आ जाएगा। अब देखो क्या करना है, अब इसके बाद एक्स बार का मैंने फॉर्मूला लिखाया था, क्या था formula, A plus sigma F I D I by sigma F I. तो अब ए कितना है यहाँ पर पाँच सौ पचास, तो पाँच सौ पचास, आफाक यही गलती कर रहे थे ना, पाँच सौ पचास, पाँच सौ पचास plus F I D I क्या हो जाएगा, कितना हो जाएगा माइनस दो सौ चालीस, माइनस दो सौ चालीस, और ये कितना हो जाएगा पचास। तो जब इसको हम लोग ये करेंगे काटेंगे तो कितना बन जाएगा पाँच सौ पचास प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, या पहले इसको रहने दो ऐसे, पांच का बीस, फोर पॉइंट एट आ रहा है, तो कितना हो जाएगा पाँच सौ पचास माइनस चार पॉइंट आठ, कितना हो गया पाँच सौ पैंतालीस पॉइंट दो। ठीक है, ये आंसर हो गया, ये हमारा एक्स बार आ गया। ठीक है ना, तो इस तरीके से हमने मीन वेज जो था डेली वेज वो हमने पता कर लिया कि मीन दिहाड़ी कितनी मिल रही थी। ये तरीका हम लोग का कौन सा है, Assumed Mean. क्वेश्चन में आपको दिया गया है कि find the mean daily wages of the workers of the factory by using an appropriate method. चूंकि अप्रोप्रिएट मेथड कहा गया था तो हमें डायरेक्ट भी निकाल सकते थे, वो भी निकाल सकते, लेकिन अप्रोप्रिएट का मतलब हुआ कि जो उचित तरीका आपको इसका लग रहा है उससे निकालिए। इसलिए चूंकि हमने देखा कि डाटा बड़ा था, इसलिए अब देखो 12 यहां है, 510 यहां है, जब इसको गुना करते हैं हम तो कितना बड़ा नंबर आ जाता, और फिर उसको जोड़ना क्या होता कि बड़ा काम हो जाता, कैलकुलेशन ज्यादा करना पड़ता है, इसलिए। अच्छा, इसमें हम लोग एक तरीका और लगा सकते हैं, कौन? जब यहां देखो 20, यहां कितना गैप आ रहा है, 20 20 का आ रहा है, और यहां देखो ये सब जो है ना 20 से कटने वाला है, तो हम यहां पर स्टेप डेविएशन को भी यूज कर सकते हैं। स्टेप डेविएशन से और मुझे ये छोटा डाटा मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन यहां पर Assumed Mean Method हमने इस्तेमाल किया है, ठीक है। चलिए, I hope कि समझ में आ गया होगा।